नमस्कार, एक बार पुनः स्वागत और अभिनंदन आपके अपने चैनल Srijan Navachar में। मैं अर्चना शुक्ला। Karya Pustika पर्यावरण पाठ सात, वस्तुओं में अनुकूलन को लेकर उपस्थित हूँ। तो पहला प्रश्न देखिए कि अनुकूलन किसे कहते हैं, उदाहरण देकर आपको समझाना है। तो प्रत्येक जीव में उसके परिवेश के अनुरूप तालमेल स्थापित करने के लिए होने वाले परिवर्तन को अनुकूलन कहते हैं। यदि जानवर अनुकूलन ना कर सकें तो क्या होगा? अनुकूलन के कारण ही कुछ जंतु थल पर, कुछ जल में अपना वास बनाते हैं, जो उन्हें रहने में मदद करती है। ऐसा नहीं हुआ तो जीवन दुर्लभ हो जाएगा। आगे देखिए कि निवास स्थान के आधार पर निम्न जीव जंतुओं को वर्गीकृत करिए। बहुत सारे जीव जंतु आपको दिख रहे हैं, यहाँ वर्गीकरण देखिए कि स्थलीय जीव जंतु जो स्थल पे रहते हैं, जो मैदानी भाग में रहते हैं, जलीय जीव जंतु जो जल में रहते हैं, उभयचर जो दोनों जगह रहते हैं, और नभचर जो आकाश में रहते हैं। तो गाय, हिरण, ऊंट, आदमी, चूहा, बाघ ये हमारे स्थलीय हैं। मछली, वेल ये हमारे जलीय हैं। उभयचर कछुआ, मेढक, बतख, मगरमच्छ ये पानी उसके बाद दोनों रहते हैं। नभचर में आपका मोर और कबूतर हो गया। मीना ने नभचर जीवों का एक समूह बनाया। निम्नलिखित में से कौन सा समूह सही है? तो ये देखिए चमगादड़, गौरैया और तोता। आगे देखिए जंतुओं में अनुकूलन के लिए नीचे दिए गए जंतुओं को आवास के आधार पर वर्गीकृत कीजिए। जलचर आपका क्या है? मछली, नभचर कौआ, और उभयचर मेढक, कछुआ और मगरमच्छ। मछली के शरीर पर किसका आवरण होता है और क्यों, इसको विशेष ध्यान रखिए कि मछली के शरीर पर शल्कों का आवरण होता है। अनुकूलन की दृष्टि से आवश्यक है, इससे तैरने में आसानी होती है। आसानी से तैरने के लिए मछली की बनावट कैसी होती है? मछली की शरीर नाव आकार में होती है, इस आकार को धारा रेखित कहते हैं। शरीर पर पंख एवं पूंछ पतवार का काम करते हैं और सांस गलफड़े से लेती हैं। मछली की पूंछ का क्या कार्य है? तो मछली की पूंछ नाव के पतवार की तरह काम करती है। जैसे नाव पतवार की सहायता से आगे बढ़ती है, वही कार्य मछली की पूंछ करती है। मछली का आकार उसे पानी में रहने के लिए किस तरह उपयोगी होता है? तो मछली का शरीर धारा रेखित होता है, जो तैरने में सहायक होता है। शरीर का पंख एवं पूंछ उसे पानी में रहने के अनुकूल बनाती हैं। पक्षियों और जलीय जंतुओं के आकार समान होते हैं।
फिर भी पक्षी पानी में क्यों नहीं तैर सकते हैं, ये बहुत बड़ा प्रश्न है। तो इसका मुख्य कारण हम श्वसन प्रक्रिया को ले सकते हैं, उसको कहा जा सकता है जलीय जंतु गलफड़े से सांस लेते हैं, अन्य फेफड़े से। पानी में रहने वाले सजीव कैसे सांस लेते हैं? जैसे मगरमच्छ है तो नाक से, केकड़ा गिल एवं नाक से, मेढक नाक एवं त्वचा से, व्हेल और डॉल्फिन को फेफड़े से सांस लेते हुए कहा जा सकता है। जंतुओं के अनुकूलन में आगे देखिए, चित्र में दिए गए जानवर के पैरों की क्या विशेषताएं हैं, यह विशेषताएं उसको पानी में रहने में कैसे मदद करती हैं। दिए गए पक्षी के पंजे हमें पतली परत वाले चमड़े के रूप में दिखाई पड़ रहे हैं और उसके ये पंजे पतवार की तरह होते हैं, नाव की पतवार की तरह तैरने में मदद करते हैं। मेढक अपना रंग क्यों बदल लेते हैं? मेढक शिकारियों से बचने के लिए एवं मादा मेढक को आकर्षित करने के लिए रंग बदल लेते हैं। मेढक पानी और जमीन दोनों जगहों पर सांस ले सकता है, क्यों? जब मेढक पूरी तरह पानी में रहते हैं तो त्वचा से श्वसन करते हैं। भूमि पर मेढक केवल फेफड़ों से सांस लेते हैं। पक्षी का आकार उसे उड़ने में कैसे मदद करता है? तो उनका शरीर धारा रेखित आकृति में होते हैं। यही कारण है कि पक्षी आसानी से आसमान में उड़ते हैं। पक्षियों की पूंछ का क्या कार्य है? इनकी पूंछ इन्हें उड़ते समय दिशा बदलने तथा नीचे उतरने में सहायता करते हैं। क्या पक्षियों में दांत पाए जाते हैं? कारण सहित आपको बताना है। पक्षियों में दांत नहीं पाए जाते हैं। यह चोंच की सहायता से चीज़ों को काटते हैं। इनके अनुकूलन के लिए यह जरूरी है। पक्षियों के पर और पंख किस तरह से उपयोगी होते हैं? प्रत्येक पक्षी के शरीर में एक जोड़ी पंख और एक पूंछ होती है। पंख उड़ने में सहायता प्रदान करते हैं, पूंछ दिशा बदलने एवं नीचे उतरने में सहायक है। पक्षियों की हड्डियां कैसी होती हैं और क्यों? इनकी हड्डियां हल्की एवं खोखली होती हैं। शरीर की आकृति धारा रेखित होती है जो उन्हें उड़ने में सहायक हैं। नीचे कुछ पक्षियों एवं उनके पैरों के चित्र दिए गए हैं, उन्हें देखकर निम्न तालिका में आपको भरना है। तो यहाँ देखिए पक्षी है, पक्षियों के पैर की आकृति दी गई है और यहाँ देखिए इस पक्षी का, और यहाँ बाज है इस पक्षी का, और यहाँ गौरैया है इस पक्षी का आपको दिखाया गया है। तो पेड़ की डाल पकड़ पेड़ की डाल पकड़ के लटकने एवं पेड़ों को मजबूती से पकड़ने में सहायक है। लंबी चोंच से ये पेड़ में गड्ढा कर देते हैं एवं खाने में भी इनके ये चोंच मदद करते हैं। इसमें इसके पैर पतवार की तरह होते हैं जो तैरने में मदद करते हैं।
चोंच कीड़े मकोड़े पकड़ने में सहायक है। इनके पंजे विशालकाय होते हैं, शिकार को लेकर उड़ जाते हैं। इसकी चोंच बहुत नुकीली होती है, शिकार में सहायक है। इसके पंजे छोटे होते हैं जो बैठने एवं पकड़ने में सहायक हैं। इसकी चोंच छोटी होती है, दाना चुगने का कार्य करती है। चूहा और सांप जैसे रेगिस्तानी जानवरों में कैसा अनुकूलन पाया जाता है? चूहे एवं सांप रेत के बिलों में छिपे रहते हैं जो उन्हें सूरज की गर्मी एवं शरीर में पानी की कमी से बचाते हैं। रेगिस्तान में रहने वाले लोमड़ियों के कान बड़े होते हैं। इस अनुकूलन में उन्हें क्या मदद मिलती है? रेत में शिकार की आवाज़ सुनने के लिए, लोमड़ी को ठंडा रखने के लिए, सूर्य की चकाचौंध और गर्म रेत से बचाने के लिए। आगे देखिए, बिल में रहने वाले जीवों की विशेषता लिखिए। कुछ जीव जैसे छछूंदर, नेवला और बिज्जू बिल का निर्माण अपने को सुरक्षित करने, शरीर को गर्मी से बचाने के लिए करते हैं। गाय और शेर क्या-क्या खाते हैं, उनके दांतों और नाखूनों की तुलना कीजिए। तो गाय घास, ज्वार, दालों के छिलके आदि खाती है। इनके दांत चपटे सपाट होते हैं और इनके नाखून छोटे होते हैं। अब शेर मांस खाता है, उनके नाखून एवं दांत नुकीले होते हैं। जानवरों के दांत अलग-अलग तरह के होते हैं, उनके प्रकारों को उदाहरण सहित समझाइए। तो घोड़े, ऊंट, गाय, भेड़, बकरियां शाकाहारी हैं, उनके पास चौड़े सपाट दांतों की पंक्तियां होती हैं। शेर, भेड़िए, लोमड़ी मांसाहारी हैं, उनके दांत लंबे नुकीले होते हैं। आसपास पाए जाने वाले पक्षियों की सूची बनाइए। तो कौआ, कोयल, कबूतर, तोता, मोर, मैना, गौरैया, कठफोड़वा, बत्तख आदि हमें दिखाई पड़ते हैं। जंगल में रहने वाले चीता या बाघ जैसे जानवरों में अपना भोजन खोजने के लिए किस-किस तरह से अनुकूलन पाए जाते हैं? तो बाघ या चीता रात्रिचर होते हैं, यानी रात में ज़्यादा अपने शिकार की तलाश करते हैं। धारीदार एवं मटमैला रंग है। उत्कृष्ट दृष्टि और सुनने की तेज क्षमता, तेज दांत और पंजे, लचीली रीढ़ अपने गृह पर जीवित रहने के सबसे बड़े फायदे हैं। फिर यहाँ देखिए आपका ये तीसरा ऑप्शन सही होगा, पूरा पढ़कर आप देखिए उसमें क्या सही है। शेर और भेड़ अपने अपने समूह में रहते हैं, यह उनके लिए कैसे फायदेमंद हो सकता है? तो समूह में रहना सबके लिए फायदेमंद होता है सुरक्षा की दृष्टि से। शेर और भेड़ अपने अपने समूह में रहते हैं क्योंकि झुंड में रहने से एक दूसरे को सुरक्षा मिलती है। संकट का सामना सब मिलकर करते हैं, एकता का बल मिलता है। यहाँ आपको गिरगिट दिखाई दे रहा है। अब उनके अंग की विशेषता आप यहाँ देखिए। तो पूंछ, पूंछ को खतरे का पूर्वाभास हो जाता है, वह टहनियों को पकड़ के लटकने में सहायक होता है। जीभ, गिरगिट की लंबी जीभ काफ़ी दूर स्थित शिकार को पकड़ने में भी उपयोगी है। ये अपनी जबान अपने जैसे ही तीन गिरगिट के बराबर निकाल सकती है।
चमड़ी गिरगिट परिस्थिति के अनुसार अपना रंग बदल लेते हैं। इसकी त्वचा चार परतों एवं पारदर्शी होती है। ध्रुवीय क्षेत्रों में कौन-कौन से जानवर पाए जाते हैं? इन जानवरों में ठंड से बचने के लिए किस तरह का अनुकूलन पाया जाता है? तो भालू, लोमड़ी, बारहसिंघा, बैल आदि होते हैं। ठंड का सामना करने के लिए मोटी त्वचा एवं फर की परत होती है और चौड़े पंजे होते हैं जो बर्फ में चलने में सहायक होते हैं। रात में शिकार पर जाने वाले जानवर जैसे उल्लू और चमगादड़ में कौन-कौन से अनुकूलन पाए जाते हैं? उनके पास समृद्ध रेटिना होने के कारण रात को अच्छा दिखाई पड़ता है। कान नर्म, पंख मूक उड़ान को सक्षम बनाते हैं। दिए गए चित्रों को देखकर बताइए कि इन जानवरों की शारीरिक संरचना किस प्रकार उन्हें भोजन प्राप्त करने के लिए शिकार से बचाने में मदद करती है। इनकी शारीरिक संरचना विचित्र है। इनकी लंबी गर्दन ऊंची शाखाओं तक पहुंच जाती है, यही उन्हें खतरों से बचाती है। जेब्रा के पैर लंबे होते हैं, दांत तेज होते हैं, जो भोजन प्राप्ति एवं सुरक्षा की दृष्टि से अच्छा है। इनके दांत मजबूत, शरीर सुंदर होता है। इनके लंबे कान एवं आंखें खतरों की जानकारी देते हैं। तेज चाल उसकी खूबी है जो उन्हें शिकारियों से बचा लेते हैं। खरगोश, चमगादड़ और बकरियों में सामान्य लक्षण क्या हैं? वे बच्चों को जन्म देती हैं। पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाने वाले जानवरों में क्या-क्या विशेषताएं होती हैं? पर्वतीय क्षेत्रों में बहुत ठंड होती है। ठंडे क्षेत्रों में पाए जाने वाले जंतुओं के शरीर की त्वचा मोटी होती है और उसके ऊपर लंबे बाल पाए जाते हैं। लंबे बाल एवं मोटी त्वचा ठंड से बचाते हैं।